नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSE 145 के चैप्टर नंबर 15 की चर्चा करेंगे। चैप्टर का नाम होगा सामाजिक और मानव विकास, यानी कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद जो हमें पता चलेगा वो ये पता चलेगा कि पूर्वोत्तर भारत में सामाजिक विकास की स्थिति क्या है और मानव विकास की स्थिति क्या है। इससे पहले चौदह चैप्टर की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुनिएगा। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िए। चीज़ें अगर आपको समझ में आ रही हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, और एग्जाम देने के बाद अगर आपको लगता है कि हमारी वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही तो द बुक सोसाइटी को सहयोग भी ज़रूर करना। सबसे पहले चैप्टर में एक प्रस्तावना दी गई है। प्रस्तावना कुल मिलाकर ये बताती है कि पिछले चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे। और चैप्टर की जो शुरुआत होती है वो यहाँ से होती है कि जहाँ का ये बताया जा रहा है कि सामाजिक विकास का अर्थ क्या होता है और मानव विकास का अर्थ क्या होता है। तो देखो, जब हम सामाजिक और मानव विकास की बात करते हैं तो हम तीन चीज़ों पर जोर देते हैं। सबसे पहले हम शिक्षा व्यवस्था पर जोर देते हैं, फिर हम स्वास्थ्य व्यवस्था पर जोर देते हैं और फिर हम जन कल्याण जैसी चीज़ों पर जोर देते हैं। तो जब हम विकास की बात करते हैं तो विकास का मतलब होता क्या है? तो विकास का मतलब होता है गुणात्मक रूप से जब हमारा देश आगे बढ़े या व्यक्ति का गुणात्मक रूप से विकास हो तो हम उसे कहते हैं विकास। यानी कि हमारे गुणों में वृद्धि हो, हमारे देश के गुणों में वृद्धि हो, तो ये क्या कहलाता है? विकास कहलाता है। विकास हमेशा गुणात्मक होगा, वृद्धि हमेशा मात्रात्मक होगी। जैसे हमारे देश की जनसंख्या बढ़ रही है तो हम क्या कहेंगे? जनसंख्या वृद्धि हो रही है। लेकिन देश में डॉक्टर्स बढ़ रहे हैं, इंजीनियर्स बढ़ रहे हैं, देश में अस्पताल बढ़ रहे हैं, आईएएस आईपीएस बढ़ रहे हैं, कोर्ट में सारे के सारे जो जज हैं उनकी पूर्ति पूरी है, इंटरनेशनल संस्थाओं में हमारे देश के लोग आगे बढ़ रहे हैं, लोकतंत्र आगे बढ़ रहा है, तो हम कहेंगे हमारे देश का विकास हो रहा है। तो ऐसे में जब हम बात करते हैं विकास की तो इसे हम निम्नलिखित वर्गों में बांटते हैं। सबसे पहला होता है आर्थिक और सामाजिक व्यवस्थाएं। जब हम आर्थिक और सामाजिक व्यवस्थाओं की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि समाज किस प्रकार से परंपरागत से आधुनिक होता जा रहा है, यानी कि प्राचीन काल में क्या गतिविधियां करता था और वर्तमान में क्या उन गतिविधियों में थोड़ा सा डेवलप्ड हुआ है। यानी कि जो लोग पहले खेती करते थे अब क्या उनके खेती के तरीकों में बदलाव हुआ है। पहले जो लोग उद्योग करते थे आज वो किन टूल्स की सहायता से अब उद्योगों को बढ़ावा दे रहे हैं। पहले की भूमि में कितना उत्पादन होता था, आज की भूमि में कितना उत्पादन होता है। सामाजिक जो व्यवस्थाएं थी, समाज में जो नियम थे वो पहले कैसे थे और अब कैसे हैं। जब इन सब चीज़ों में एक पॉजिटिव वृद्धि होती है, पॉजिटिव बदलाव आता है, तो हम कहते हैं कि देश सामाजिक और आर्थिक रूप से आगे बढ़ रहा है। दूसरा जो थ्योरी है वो है कल्याणवाद के रूप में विकास। तो कल्याणवाद के रूप में विकास का मतलब क्या है? तो देखो, कल्याण का मतलब ही क्या है, हमारा कल्याण कैसे हो सकता है? जब गरीबी ना हो, गरीबी उन्मूलन हो। इसके लिए सरकार बहुत सारी योजनाएं चला रही है। Like that S C, S T और ओबीसी को आरक्षण दिया गया है। ई डब्ल्यू एस यानी कि जो जिन लोगों की साल भर की जो तनख्वाह है वो आठ लाख से कम आमदनी है, उन लोगों को ई डब्ल्यू एस का आरक्षण दिया जा रहा है। इतना ही नहीं, महिलाएं, जितनी भी महिलाएं हाशिए पर हैं उनके कल्याण के लिए भी कार्रवाई की जा रही है। हालांकि कुछ लोगों का इसके लिए दूसरा दृष्टिकोण है कि आरक्षण जैसी जो नीतियां हैं इनकी वजह से ही बहुत सारे लोग अपना विकास नहीं कर पा रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि आरक्षण गरीबी के आधार पर होना चाहिए, जाति के आधार पर नहीं होना चाहिए। हाँ, वो लोग अपनी जगह ठीक भी हो सकते हैं और नहीं भी, इसमें अलग अलग लोगों की अलग अलग राय हो सकती है। फिलहाल अगर हम विकास की बात करें तो आर्थिक सामाजिक विकास और फिर कल्याण के रूप में जब विकास की बात करेंगे तो हम ये चाहेंगे कि समाज का सभी वर्ग बराबरी पर आ जाए और गरीबी पूरी तरीके से खत्म हो जाए। तीसरा जो विकास का प्रारूप होता है वो होता है ढांचागत। इसमें क्या होता है, हम सड़कों की विकास की बात करते हैं, देश की कनेक्टिविटी की बात करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, औद्योगिक विकास की बात करते हैं। इतना ही नहीं, विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी कि सेज की स्थापना की बात करते हैं, क्लस्टर आधारित औद्योगिकरण की बात करते हैं, शिक्षा संस्थानों की स्थापना की बात करते हैं, स्वास्थ्य सुविधाओं की व्यवस्था की बात करते हैं, देश की ग्रीनरी यानी कि पर्यावरण की बात करते हैं। ये सब क्षेत्रीय ढांचागत विकास के अंतर्गत आते हैं। तो जब हम पूरे के पूरे देश को जोड़ना चाहते हैं, पूरे पूरे देश का विकास करना चाहते हैं, तो इन तीनों चीज़ों को हमें आपस में जोड़ना पड़ेगा। अगर हम सिर्फ आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था पर ध्यान दें तो शायद हमारा जो कल्याण वाला विकास है वो छूट जाएगा। सिर्फ आप गरीबी ख़त्म करने के लिए काम करोगे तो शायद हमारा जो देश का बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अधूरा रह जाएगा। अगर हम आज़ादी से लेके अब तक देखें तो अब तक हम ये देखते हैं कि अब भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं, देश में सिक्सटी परसेंट इलाके ऐसे हैं जहाँ पर अभी भी सड़कें नहीं हैं। अब सड़कें नहीं है तो कनेक्टिविटी कैसे होगी, कनेक्टिविटी नहीं होगी तो औद्योगिक विकास कैसे होगा, लोगों का लोग डेवलप्ड कैसे होंगे। आज भी आप देखोगे तो स्कूल की कमियां हैं भारत के बहुत से राज्यों में। तो हम गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ने जो पैसा लगाया वो पैसा वहां तक क्यों नहीं पहुंचा है। और यहाँ पर हम नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में भी यही चर्चा करेंगे। असम, मिजोरम जैसे इलाकों के लिए करोड़ों करोड़ डॉलर, करोड़ों करोड़ डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं हम, लेकिन आज तक वहाँ का विकास नहीं हो पाया। क्यों, उसकी चर्चा आगे की जाएगी। तो जब हम विकास की पूरी तस्वीर की बात करते हैं, पूरे देश के विकास की बात करते हैं, तो सभी पहलुओं को हमें ध्यान में रखना पड़ता है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद आज विकास जो है पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक बहुत लोकप्रिय विषय बन चुका है। हालांकि इकोनॉमिक्स में इसे अलग तरीके से देखा जाता है, जबकि सोशियोलॉजी में इसे अलग तरीके से देखा जाता है और political Science में इसे अलग तरीके से देखा जाता है। जब हम समाजशास्त्र में बात करते हैं यानी कि सोशियोलॉजी में बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि सामाजिक संबंधों में विकास होना चाहिए, समाज की सोसाइटी में विकास यानी कि सोसाइटी की जो संस्थाएं हैं उसमें विकास होना चाहिए। लेकिन जब हम political Science की बात करते हैं तो हम कहते हैं राजनीतिक संस्थाएं विकसित हों, न्यायपालिका स्वतंत्र हो, कार्यपालिका स्वतंत्र हो, विधायिका स्वतंत्र हो, हर एक व्यक्ति अपने तरीके से कार्य करे, लोकतंत्र में ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी हो, लोगों को अधिकार मिले, तो हम कहेंगे देश का राजनीतिक विकास हो रहा है। जबकि जब हम इकोनॉमिक्स में बात करते हैं, इकोनॉमी में बात करते हैं, आर्थिक विकास की बात करते हैं, तो हम देखते हैं देश की आर्थिक वृद्धि कितनी हो रही है, प्रति व्यक्ति आय कितनी बढ़ रही है, जीडीपी कितनी बढ़ रही है।
आगे चलकर 1980 के बाद 1990 के दशक में एक नई धारणा आई विकास की, मानव विकास। उन्होंने ये कहा कि जब हम विकास की बात करते हैं कि देश विकास कर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हर एक जनता विकास कर रही है। मानव विकास का अर्थ ये हुआ ह्यूमन डेवलपमेंट, यानी कि एक एक व्यक्ति विकास करे। तो प्रत्येक व्यक्ति के विकास के लिए हमें किन किन चीज़ों पर जोर देना होगा? तो हमें शिक्षा पर जोर देना होगा, स्वास्थ्य पर जोर देना होगा और संसाधनों तक पहुंच पर जोर देना होगा। क्योंकि बिना शिक्षा को बढ़ावा दिए हम लोगों को रोजगार नहीं दे पाएंगे, लोगों को समय के साथ अपडेट नहीं कर पाएंगे। और ये लोग अपडेट जब हो सकते हैं जब ये लोग स्वस्थ हों। तो स्वस्थ लोगों के लिए ही एक स्वस्थ स्वस्थ लोग ही स्वस्थ देश का निर्माण कर सकते हैं। और संसाधनों तक पहुंच जब होगी लोगों की, जब लोगों के परचेजिंग पावर बढ़ेगी, क्रय क्षमता बढ़ेगी। जैसा कि पृष्ठभूमि में इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा की गई है। दो बड़े अर्थशास्त्रियों का नाम दिया है, एक नाम है अमर्त्य सेन और एक नाम है महबूबुल हक। तो समाज के विकास के लिए, मानव विकास के लिए आज जो है टर्शरी सेक्टर एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है। आप सभी को पता है अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, एक प्राथमिक, एक द्वितीयक और एक तृतीयक। प्राथमिक क्षेत्रों का संबंध जो है वो नेचर से है, जिसमें आप कृषि क्रियाकलाप करते हैं, पशुपालन करते हैं, मछली पालन कर रहे हैं। द्वितीयक क्रियाकलापों में औद्योगिक सेक्टर हो रहे हैं, एक चीज़ से दूसरी चीज़ का निर्माण हो रहा है, फैक्ट्री लगाई जा रही है, उद्योग लगाए जा रहे हैं। जबकि तृतीयक क्षेत्र जो है उसमें टूरिज्म एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है, यानी कि पर्यटन एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है। बैंकिंग सेक्टर हो गए, बीमा सेक्टर हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, यानी कि लोक प्रशासन हो गया, शिक्षा, स्वास्थ्य और स्वच्छता जैसी जो सेवाएं हैं वो हैं। जितने भी लोग दुकानदार हैं, शिक्षक हैं, डॉक्टर हैं, ये सब क्या हैं, वेतन भोगी हैं और लोगों को सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। अब ऐसे में अगर हमें उत्तर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को देखें तो ये पहाड़ी इलाके हैं, मैदानी इलाके हैं। पहाड़ी इलाकों में रोजगार के उतने अवसर नहीं होते हैं, तो पहाड़ी इलाकों में टूरिज्म ही सबसे बड़ा काम करता है। तो पूर्वोत्तर भारत में शिक्षा का जो विस्तार हुआ वो औपनिवेशिक काल से हुआ, क्योंकि टूरिज्म भी जब बढ़ सकता है जब वहाँ के लोग एजुकेटेड हों, क्योंकि बाहर के लोग आए हैं वहाँ पर घूमने, अब उन्हें वहाँ की भाषा समझ में नहीं आ रही है, तो उनकी भाषा हमें सीखनी पड़ेगी ताकि वो लोग हमारे यहाँ आएँ। हमारे यहाँ जब वो लोग आएंगे तभी हम लोगों की आजीविका और ज़्यादा बढ़ेगी, हम लोगों की आमदनी और ज़्यादा बढ़ेगी। जो लोग टूरिज्म, जिनकी देश, जिन क्षेत्र की अर्थव्यवस्था टूरिज्म पर ही निर्भर रहती है, पूरी तरीके से पर्यटन पर ही निर्भर रहती है, वहाँ के लोगों को एजुकेटेड होना कंपलसरी है। और पूर्वोत्तर भारत में शिक्षा का विस्तार सबसे पहले ब्रिटिश शासनकाल के दौरान हुआ। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि वो यहाँ के लोगों को वैज्ञानिक ही बनाना चाहते थे, साइंटिस्ट ही बनाना चाहते थे, ऐसा नहीं है। ईसाई मिशनरी आई थी, शिक्षा के माध्यम से धर्म परिवर्तन करवाया जा रहा था, आधुनिक शिक्षा की शुरुआत की जा रही थी। मिशनरियों ने मातृभाषा में शिक्षा प्रदान करी, जनजातियों को रोमन लिपि के बारे में सिखाया। यहाँ की जो जनजातियाँ थी, खासतौर पर नागा जनजाति, खासी जनजाति, मिजो जनजाति, इन सब में शिक्षक एक नया शिक्षित वर्ग उभरा भी। इसके अलावा शिलोंग जो क्षेत्र है, कलकत्ता, गुवाहाटी, यहाँ के लोगों ने बड़े पैमाने पर शिक्षा प्राप्त करी। ऐसे में समाज में एक नया वर्ग उभरा जिसे इंग्लिश माध्यम से शिक्षा आती थी, अंग्रेजी शिक्षा आती थी। अब जिन्हें इंग्लिश आने लगी वो सब सरकारी नौकर बन गए, सरकारी नौकरियों में शामिल हो गए और आगे चलकर अंग्रेजों के लिए काम भी किया और फिर अंग्रेजों के खिलाफ भी हो गए।
1933 में 1933 में असम में जनजातीय लीग का भी गठन किया गया। आदिवासी संस्थानों के लिए स्कूल और शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना भी की। और आज आप देख भी सकते हैं नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में क्रिश्चियन जो है वो कम्युनिटी ज़्यादा रहती है। उसका रीज़न ये है कि इस क्षेत्र में बड़े पैमाने पर धर्मांतरण किया गया था। इसके अलावा नागा और मिजो से संबंधित शिक्षित लोगों ने आगे चलकर साइमन कमीशन का विरोध किया था, बड़े पैमाने पर आज़ादी की लड़ाई में भाग भी लिया था। शिक्षण संस्थानों की वजह से लोगों में एक अवेयरनेस आई थी, रूढ़िवादिता के खिलाफ वो लोग हुए थे। इसके अलावा जब भारत की संविधान सभा में संविधान का निर्माण किया जा रहा था तो पूर्वोत्तर के लोगों ने, खासतौर पर निकोलस राय जैसे लोगों ने संविधान की सभा में बड़े पैमाने पर बहस में चर्चा लिया था और नॉर्थ ईस्ट के इलाकों को एक विशेष राज्य का दर्जा दिलाने में उन्होंने एक बहुत बड़ी भूमिका का अदा किया था, जिसके बारे में हमने चैप्टर नंबर फोर में पढ़ा था। अब हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट में एजुकेशन का लेवल क्या है और स्वास्थ्य सेवाओं का जो लेवल है वो क्या है। तो जब हम शिक्षा की बात करते हैं तो हम मोस्टली साहित्यिक शिक्षा और स्कूली शिक्षा पर ही चर्चा करते हैं। हम बेसिक एजुकेशन और जो ह्यूमनिटी एथिक्स की बात होती है उसकी चर्चा नहीं करते हैं। केवल हम किताबी शिक्षा की बात करेंगे, जिसके बारे में साकेत कुशवाहा ने रिसर्च किया है। उनकी स्टडी ये बताती है कि पूर्वोत्तर भारत के जो राज्य हैं, अलग-अलग राज्य की अलग-अलग परिस्थितियां हैं, अलग-अलग राज्य की अलग-अलग ज्योग्राफिकल विशेषताएं हैं। कुछ राज्यों में पहाड़ी क्षेत्र ज़्यादा हैं, जबकि कुछ राज्यों में मैदानी क्षेत्र ज़्यादा हैं। ऐसे में पहाड़ी क्षेत्र जहाँ पर ज़्यादा हैं वहाँ शिक्षा व्यवस्थाओं का विकास उतना नहीं हुआ है। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं 2011 की जनगणना के हिसाब से मिजोरम में 91.3% लोग साक्षरता दर थी, वहाँ पर करीब 91.3% लोग पढ़े लिखे थे। त्रिपुरा में 87.2%, सिक्किम में 81.4%, नागालैंड में 79.6%, मणिपुर में 79.2%, इसी प्रकार से मेघालय में 74.4% और आसाम में 72.2%, अरुणाचल प्रदेश में 65.4% जो कि सबसे कम है। जबकि पूरे देश की आप जो साक्षरता दर देखोगे 74.04% है। लेकिन मैं आप चीज़ को ये बता दूं, अगर आप सोच रहे हो ना मिजोरम में 91.3% लोग पढ़े लिखे हैं, तो यहाँ पर साक्षरता दर की परिभाषा जान लेना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी गलतफहमी दूर हो जाए। साक्षरता दर का मतलब यह है कि सात साल से ऊपर यानी कि सेवन ईयर से ऊपर जितने भी बच्चे हैं या बड़े हैं, क्या उन सबको पढ़ना और लिखना आता है? अगर लोगों में पढ़ने और लिखने की क्षमता है तो वो साक्षर माने जाएंगे। कहीं आप सोच रहे हो कि मिजोरम में 91.3% लोग शिक्षित हैं तो भैया यहाँ पर सारे बंदे ही क्या होंगे, सारे बंदे ही बड़ी-बड़ी पोस्टों पर होंगे, ऐसा नहीं है। इसका मतलब यह है कि वहाँ के लोगों को पढ़ना लिखना आता होगा बस। तो भारत के अगर हम देखें तो भारत के जो एजुकेशन परसेंटेज है वो 74.04% है। 2015-16 और 17-18 में देखोगे तो सिक्किम के बाद अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड में सबसे ज़्यादा साक्षरता का स्तर बढ़ा है, शिक्षा का स्तर बढ़ा है। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स की सबसे बड़ी विशेषता पता क्या है कि यहाँ के लोग शिक्षा में खेल को बढ़ावा देते हैं, कला को बढ़ावा देते हैं, संस्कृति को बढ़ावा देते हैं।
राज्य की अगर हम बात करें तो राज्यों में जो जनसंख्या है वो फैली फैली सी है, कहीं पर थोड़े से लोग रहते हैं, कहीं पर थोड़े से लोग रहते हैं। इसी वजह से ना एजुकेशन का लेवल थोड़ा सा डाउन है। रीज़न ये है कि हर जगह स्कूल की स्थापना सरकार नहीं कर सकती। अरुणाचल प्रदेश में कम साक्षरता इसीलिए है इस क्योंकि वहाँ पर जो है स्कूल बहुत दूर दूर पर हैं। स्कूल में जो नामांकन किया जाता है, स्कूल में जो एडमिशन का रेशियो होता है उसे जीआईआर कहते हैं। तो शिक्षा में ये देखा जाता है कि स्कूल में कितने बच्चे जा रहे हैं, इसके अलावा कितने बच्चे स्कूल जाने के बाद स्कूल को छोड़ रहे हैं। तो पूर्वोत्तर के राज्यों में देखोगे तो जीआईआर जो इंडेक्स है इसमें गिरावट आ रही है, यानी कि बच्चे स्कूल में अपना नाम दर्ज करवा ही नहीं पा रहे हैं। उसका बड़ा कारण यह है कि एक तो पहाड़ी क्षेत्र हैं, दुर्गम क्षेत्र हैं, यहाँ के लोग शिक्षा के प्रति इतने अवेयर नहीं है और दंगे फसाद की वजह से भी लोग स्कूलों में बच्चों को जाने नहीं देते हैं। तो पहाड़ी इलाकों में स्कूल की दुर्गमता है। अरुणाचल प्रदेश और मेघालय जैसे राज्यों में जीआईआर इसलिए कम है। और जीआईआर का मतलब क्या होता है? वो इंडेक्स जो ये बताता है हमें, वो सूचकांक जो हमें ये बताता है कि स्कूल जाने वाले बच्चों की संख्या कितनी है, कितने परसेंट बच्चे स्कूल जाते हैं और कितने परसेंट नहीं जाते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश और मेघालय में क्यों है साक्षरता दर कम, उसका रीज़न समझ में आ गया आपको। दूर दराज में इस इलाके में स्कूल हैं और इतनी ज़्यादा जो जनसंख्या है वो बिखरी बिखरी है कि हर जगह पर स्कूल नहीं हो सकते, जनसंख्या कम भी बहुत ज़्यादा है। अगर आप जनसंख्या का रेशो देखोगे तो पर किलोमीटर सत्रह लोगों का जो रेशो आता है बस। इसके अलावा ड्रॉप आउट दर भी बढ़ रही है। ड्रॉप आउट दर का मतलब है कि पहले स्कूल में बच्चों ने एडमिशन तो ले लिया, लेकिन अब पता है क्या है, उन्होंने स्कूल बीच में ही छोड़ दिया, शायद उन्हें वो माहौल वहाँ पर नहीं मिल पाया। तो सबसे ज़्यादा जो ड्रॉप आउट दर रही है वो मेघालय, असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और नागालैंड में रही है कि बच्चे स्कूल में एडमिशन तो ले रहे हैं लेकिन स्कूल में छोड़ दे रहे हैं। निर्मला गोस्वामी की स्टडी ये कहती है कि यहाँ पर बड़े पैमाने पर जेंडर डिफरेंस पाया जाता है, लैंगिक अंतर भी पाया जाता है। माता पिता अपनी बेटियों को स्कूल भेजने में इंटरेस्ट तो रखते हैं, सरकारी स्कूलों में इनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, हालांकि प्राइवेट स्कूलों में इतनी संख्या नहीं है। माता पिता ये सोचते हैं कि उनकी बेटियों के लिए स्कूल की पसंद बहुत अच्छी है, उसका रीज़न ये है कि महिलाओं की सोच इससे खुलेगी, शिक्षा, सुरक्षा और अनुशासन भी होगा। और हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा भी था कि यहाँ का समाज ज़्यादातर मातृ सत्तात्मक समाज है, जहाँ पर जो पुरुष है वो शादी के बाद महिला के घर जाता है, ना कि महिला पुरुष के घर आती है। सबसे छोटी बेटी को उत्तराधिकार के नियम हैं, तो इसलिए यहाँ पर बेटियों को सुरक्षा ज़्यादा मिलती है। ठीक है भाई। कामकाजी वर्ग की महिलाएं अपनी बेटियों को घर पर रखने के बजाय स्कूल में भेजना पसंद करती हैं। उन्हें लगता है कि स्कूल में भेजने से वो सुरक्षित रहेंगी, अगर घर पर रहेंगी तो कहीं उनका शोषण ना हो जाए, घर पे सुरक्षित नहीं रह सकती हैं क्योंकि माँ बाप दोनों ही बाहर हैं। तो ऐसे में वो स्कूल में भेज देते हैं कि चल भैया स्कूल में मेरी बेटियाँ क्या रहेगी, सुरक्षित रहेगी। कई बार कुछ लोग जो जो सक्षम हैं वो अपनी बेटियों को निजी स्कूल में भी भेज देते हैं। तो ये एजुकेशन का लेवल है कहाँ पर, नॉर्थ ईस्ट में। अब हम बात करते हैं हेल्थ सेक्टर की। तो जब आप हेल्थ सेक्टर को देखोगे तो हेल्थ सेक्टर की स्थिति भी ज़्यादा कोई बेहतर यहाँ पर है नहीं। अगर हम देखें तो बाल मृत्यु दर यहाँ पर बहुत ज़्यादा है और जीवन प्रत्याशा की बात की जाए वैसे तो यहाँ पर अच्छी है, उसका रीज़न ये है कि यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो बहुत अच्छा है, पॉल्यूशन इतना नहीं है, तो जीवन जीने की जो उम्र है वो एवरेज उम्र यहाँ की बहुत ज़्यादा है।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर हेल्थ सेक्टर बहुत ज़्यादा विकसित हो चुका हो। पहले के टाइम पर यहाँ पर डायरिया, मलेरिया, तपेदिक जैसी बीमारियों से बड़े पैमाने पर लोग मर जाते थे। स्वास्थ्य सुविधाएं यहाँ पर नगण्य थी। मैंने सब चीज़ें हाईलाइट कर रखी हैं, आप स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। जनसंख्या एक क्षेत्र में केंद्रित नहीं थी, जनसंख्या बिखरी हुई थी, तो डॉक्टरों तक जो पहुँचती वो आसान नहीं थी। अस्पताल बनवाए तो गए, लेकिन लोग वहाँ तक आ नहीं सकते थे, बहुत दूर दूर थे, बहुत लंबा रास्ता तय करना पड़ता था। अरुणाचल प्रदेश और मेघालय में देखोगे तो बच्चा जन्म लेने के बाद बहुत सारे बच्चे मर जाते थे, जिसे हम I M R I M R के नाम से भी जानते हैं, यानी कि शिशु मृत्यु दर। तो शिशु मृत्यु दर का मतलब ये होता है कि हज़ार जो नवजात शिशु जन्म ले रहे हैं उनमें से कितने बच्चे जीवित बच रहे हैं और कितने मर रहे हैं। तो मरने वाली जो दर है उसे I M R I M R के नाम से जानते हैं। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में एक डॉक्टर के पास इतनी सारी आबादी है इलाज करने के लिए जिसकी वो सेवा नहीं कर सकता। अरुणाचल प्रदेश में जनसंख्या बिखरी हुई है, लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया करवाना मुश्किल है, क्योंकि मान लो एक गांव में बीस लोग रहते हैं तो बीस लोगों के लिए तो हम करोड़ों का हॉस्पिटल नहीं बनवा सकते ना, इतना तो हमारी सरकार के पास फंड नहीं है। ऐसे में गवर्नमेंट करे तो क्या करे, और गवर्नमेंट जो पैसा देती है वो भी भ्रष्टाचार में चला जाता है। उसका रीज़न ये है कि जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, कर्मचारी हैं, ये बड़े भ्रष्टाचारी हैं। तो मिजोरम और मणिपुर के अगर आप देखोगे तो मिजोरम और मणिपुर में तो स्वास्थ्य परिणाम बेहतर हैं, ठीक है, जबकि नागालैंड में आप देखोगे तो नागालैंड में ऐसा नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में ऐसा नहीं है। मिजोरम और मणिपुर में स्वास्थ्य के परिणाम बहुत अच्छे हैं, उसका रीज़न ये है क्योंकि यहाँ का जो एजुकेशन लेवल है वो भी बहुत अच्छा है, डॉक्टरों की जो स्थिति है वो भी पहले से ज़्यादा अच्छी हुई है, स्वास्थ्य सेवाओं में थोड़ा सा सुधार देखा गया है, लेकिन अभी भी जो यहाँ का हेल्थ सिस्टम है वो पूरी तरीके से स्वास्थ्य सुविधाओं की आवश्यकताओं को पूरा नहीं करता। आप तो नॉर्थ ईस्ट की बात करते हो, हम दिल्ली की बात कर लें, मुंबई की बात कर लो, कोरोना टाइम पे आपने देख लिया था अस्पतालों के क्या हालात थे, कितने लोग मर गए, और आज भी सरकारी अस्पतालों में देख लो आप दिल्ली के कितने सारे लोग मर जाते हैं जिन्हें पूरा इलाज नहीं मिल पाता। एक बेड पे ना डेंगू के टाइम पे चार चार लोग होते हैं एक बेड पर, कुत्ते सोते हैं वहीं पर और वहीं पर ही लोगों को लिटा दिया जाता है। तो आप सोचो जब कैपिटल का ये हाल है तो नॉर्थ ईस्ट के इलाकों का क्या हाल होगा। तो किताबें लिखती हैं, आंकड़ों को दर्शाती हैं और एंड में लिख देती हैं कि स्वास्थ्य सुविधाएं अभी भी इन क्षेत्र के लोगों की स्वास्थ्य आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाती। गांव में बहुत दूर दूर लोग रहते हैं जिसकी वजह से डॉक्टरों से परामर्श नहीं कर पाते हैं। आज भी वो अपनी परंपराओं को ढो रहे हैं। सुरजीत देव का अध्ययन बताता है 2022 में कि यहाँ के लोग कुपोषण का भी शिकार हैं। कुछ लोगों का बहुत कम वजन है जबकि कुछ लोग बहुत ज़्यादा वजन के शिकार हो चुके हैं। अध्ययन में ये भी बताया गया है कि मिजोरम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश की अगर आप बात करोगे तो मिजोरम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में राज्यों का प्रदर्शन वैसे तो शानदार रहा है, जबकि असम, मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा स्वास्थ्य सेवाओं के मामले में बहुत पीछे हैं। कुल मिलाकर पूर्वोत्तर के जो राज्य हैं वो कुपोषण के संकेतकों में थोड़े से ठीक ठाक है, लेकिन फिर भी एनीमिया जैसी जो समस्याएं हैं वो यहाँ की महिलाओं में थोड़ी सी ज़्यादा है।
सारांश दिया है चैप्टर का, जिसको बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूँ। जब हम सामाजिक और मानव विकास की बात करते हैं तो शिक्षा स्वास्थ्य पे बात करते हैं, मनुष्य की गरिमा की बात करते हैं, मनुष्य के सम्मान की बात करते हैं, लोगों में स्वास्थ्य को बढ़ावा देने की बात करते हैं, लोगों को स्वास्थ्य के प्रति अवेयर की बात करते हैं। इसके लिए सरकार जो है वो सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होती है कि वो जनता को कितना ज़्यादा अवेयर कर रही है, समाज में लोकतंत्र को कितना ज़्यादा बढ़ावा दे रही है और समाज को कितना ज़्यादा संतुष्ट कर रही है। तो ऐसे में हम भारत के अन्य राज्यों के मुकाबले नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट के लोगों को लगता है कि केंद्र सरकार उनके साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। हालांकि फिर भी सरकारों द्वारा यहाँ पर बहुत सारा इन्वेस्टमेंट शिक्षा के क्षेत्र में और स्वास्थ्य के सेक्टर में किया गया है, लेकिन उसका वो परिणाम नहीं मिल पाया जितना परिणाम मिलना चाहिए था। शायद उसका एक बहुत बड़ा कारण जो है वो भ्रष्टाचार हो सकता है। तो ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। कोई भी क्वेश्चन आ जाए इस चैप्टर से, आप उस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चीज़ें अगर समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके अपना समर्थन ज़रूर दीजिए।